गोडेवनिंग नमस्कार जैहिंद रामराम सभी बच्चों को कैसे आप सभी उमीद करता हूँ अच्छे होंगे सवस्थ होंगे स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल जिक्के बाई संदीप सिवाच पर किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि आवाज उ सेंड स्टोन के बारे में जो विश्व में सिर्फ तीन ही देशों में पाया जाता है और उन तीन देशों में अपना महान देश भारत भी सामिल है जैसा फोटो के माध्यम से आप देख पा रहे होंगे कि मेरे हाथ के अंदर एक पत्थर का टुकड़ा है मेरे बच्चों यह है डांसिंग स्टोन, कंफिंग स्टोन, लचिला पत्थर, फ्रैक्सीबल सेंड स्टोन के नाम से भी इसे जाना जाता है नीचे आप देख पा रहे होंगे कि यह जो पत्थर है यही पत्थर मेरे हाथ में है और इस पत्थर के बारे में kisses में teacher के मध्यम से अप लोगों को इस पत्थर का रंग कैसा है तमाम बाते हम करेंगे और इस पत्थर को लेकर कल्याना गाओं जहां पर ये हर्याना के चर्खी जादरी जिले में पाया जाता है उन लोगों के बीच इस पत्थर को लेकर क्या धारना बनी हुई है और यदि वो धारना बनी हुई है तो क्या वास्तो शान ए लर्ज के साथ साथ इसे कहा जाता है कंपिंग स्टोन इसे कहा जाता है डांसिंग स्टोन इसे कहा जाता है नृत्य पत्थर इसे कहा जाता है लचिला पत्थर इसे कहा जाता है लरजता पत्थर और इसी को कहा पत्थर इसे कहा जाता है फ्लेक्सिबल सेंड स्टोन मेरे बच्चों यह जो दुरलब खनीज पत्थर है आपका यह पाया जाता है कौन सी चट्टानों के अंदर परतदार चट्टानों के अंदर और यह जो पत्थर है पाया जाता है विसो के तीन देशों में तीन देशों की तीन जगह के उपर मेरे बच्चों यह पत्थर आपका पाया जाता है यह जो तीन देश से इन तीन देश के अंदर एक देश है दक्षिन अमेरिका महादवीप का ब्राजिल देश और ब्राजिल देश का जो राज्य है जहां यह पत्थर पाया जाता है उसका नाम है मिनस रेगेस उसके बाद स्यूक्त राज्य अमेरिका के उत्री कैरोलिना स्टेट के अंदर भी मेरे बच्चों आपको यह पत्थर देखने को मिलेगा पुत्री कैरोलिना राज्य में आपको ये पत्थर देखने को मिलेगा और अब हम बात करते हैं अपने महान देश भारत की और इस महान देश भारत के अंदर अपना महान राज्य हर्याना की और इस हर्याना रज्जे के अंदर जो नया जिला 22 मा बना चर्खी दादरी की और इसी चर्खी दादरी जिले से 7 किलोमिटर दूर एक गाउं जिसका नाम है कलियाना और इसी कलियाना गाउं में दिखाई देने वाला आपको एक विसालकाए पहाड और इस विसालकाए पहाड की दो खासियत उन दो खासियत में हम बात करें तो एक खासियत है मेरे बच्चो यहाँ पर पाया जाने वाला लचिला पत्थर जिसमें आपको रबड की तरह एक लचिला पन नजर आएगा और दूसरी खास बात है कि जितने भी हर्याना के अंदर और चट्टाने पाई जाती है उन सभी चट्टानों में सक्त जो चट्टान है बच्चो वो इसी विसालकाए पहाड में पाई जाती है दूसरी खास बात है लचिला पत्थर के साथ साथ यहां पाया जाने वाला अन्य जगए से सक्त पत्थर और इस सक्त पत्थर का जो प्रियोग किया जाता है मेरे बच्चो वो किया जाता है कुंडी बनाने में अपने गरों के अंदर जो कुंडी होती है तिल वगारा कूटने के लिए जो उखल का आप यूज करते हैं उस उखल की हम बात करें और आटा पीशने वाली जो चक्की होती है उस चक्की के अंदर जो पत्थर के पाठ बने होते हैं बच्चों वो पत्थर के पाठ इसी कलियान क्लियाना गाओं के अंदर विसालकाए पहाड में पाए जाने वाले सक्त पत्थर से ही बनाए जाते हैं और बात करें इस लचिला पत्थर की तो क्लियाना गाओं के अंदर यह जो लचिला पत्थर है यह पूरे के पूरे पहाड पर नहीं पाया जाता बलकि यह जो पाया जात और पश्चिम दिशा में आपको कितनी उचाई पर जाना पड़ेगा मेरे बच्चों 1500 मेटर की उचाई पर आपको जाना पड़ेगा 1500 मेटर की उचाई पर जाकर आपको 384 मीटर गहरी एक खान नजर आएगी और इसी गहरी खान के अंदर जो परतदार चट्टाने हैं उनी परतदार चट्टानों में पाया जाता है आपका ये पत्थर जो आप मेरे हाथों में देख पा रहे हैं इसी का नाम है dancing stone, shang a Major, camping stone, नरते पत्थर, flexible sandstone इसे flexible sandstone क्यों बोलते हैं sandstone तो ऐसलिए बोलते हैं क्योंकि जिस परकार से बारू के कन आपको नज़राते हैं ना तो इस पत्थर के उपर आपको बारू के कन नज़राएंगे यदि आप इस पत्थर के उपर अपना हाथ भी रगड़ोगे एक बार तो आपके हाथ के बालू जैसे छोटे छोटे कन चिपक जाएंगे इसे flexible क्यों बोलते हैं क्योंकि ये rubber की तरह flexible है यानि कि जिस प्रकार से rubber flexible होता है रबर थोड़ा सा मुड़ना स्टार्ट हो जाता है ऐसे ये पत्थर जो है वैसे ये सक्त है लेकिन ये थोड़ा सा flexible भी है और यही इसकी खास बात है और ये जो दुरलब पत्थर है ना ये सिरफ तीन ही देशों में पाया जाता है और उन तीन देशों की तीन जगे पर ब्राजिल केंcendर रेगेश नाम का राज्य और स्युक्तर अमेरिका केंदर उत्री कारोलिना राज्य और अपने भारत देश के अरियाना राज्य के चर्की दाधरी चिले के कलियाना गाउं में 7 किलो मिटर दूर स्थित विसाल का अप हड़ की पस्चिम दिसामे 1500 mi उचाई पर जो ग्राफफर वो काम भी कर रहे हैं और बहुत सारे जोग्राफफर ने हरियाना सरकार से रिक्वیस्ट भी की है कि कि इस कल्याना गाउं के अंदरी स्विसाल का पहाड के उपर आप लोगों को खनन का कारिय नहीं करवाना है क्योंकि यदी आप खनन की परमीशन दे दोगे इस पहाड को तोड़ने की परमीशन दे दोगे तो ऐसा दुरलब खनीज अर्याना हमेशा के लिए खोदेगा मेरे बच्चों ये एक कम मात्रा में बचा हुआ है और इसको बचाने के लिए सरकार काम कर रही है इस गाओं के लोग भी काम कर रहे है और बा ऐसी धारना हम तब फैलाते हैं जब चीजों को हमें बचाना हो ठीक है तो ये एक धारना फैलाई हुई है कि इस पत्थर को कोई लेके जाएगा तो उसके साथ कुछ ना कुछ गल्त पक्का होगा कोई ना कोई एपिरिय गटना पकी होगी तो ये था आपका लरस्ता पत्थ dancing stone, camping stone अभी तक आपने किताबों के अंदर सिर्फ पढ़ा होगा और आपने अपने हाथों से इसके बारे में लिखा होगा आज पहली बार मेरे हरियाना के बच्चे और हरियाना के पड़ोसी राज्यों के वो बच्चे जो अरियाना अग्जाम की त्यारी करते होंगे उन्होंने पहली बार क्लास के माध्यम से ये पत्थर देखा होगा और इस पत्थर के अंदर रबड की जैसी आपको flexibility नजर भी आएगी बच्चो कभी आपको ये पत्थर बिलकुल करीब से देखने को मिले या अपने हाथों में लेने का कभी इसको मुका मिले तो आप इस पत्थर के साथ देखेगा आपको रबड जैसा लचिला अपन इस पत्थर के अंदर के अंदर के आएगा नजर आएगा तो मेरे बच्चो आज का अपना ये एक महत्तोपून छोटा सा सेशन जिसमें मैंने बात की है हर्याणा जिक्के के अंदर ये अक्जाम में अक्षर कोशन पूछा भी जाता है लेकिन पहली बार मैंने आपको इसकी बहुत सारी खास बाते बताई है एक और खास बात है कि आप HSSC है मिरे भाई साब यह कुछ भी पूछ सकती है आप से इसका रंग भी पुछा जा सकता है तो इसका जो रंग है ना मेरे बच्चो वो आपको पीला नजर आएगा ठीक है पीला नजर आएगा आप देख भी रहे होंगे नीचे यह जो पीले रंग का पत्थर है यही प्यार आपों के माद्दम से त्यारी करते आ रहे होंगे तो उसी त्यारी को परखने के लिए आप गूगल प्ले स्टोर से मेरे बच्चों इस एप को इंस्टोल करेंगे अग्जाम मंच एप को और यह आपकी त्यारी में और बहत्तर काम करेगा क्योंकि यहां पर मैंने आप वैलेडिटी के साथ मिल रहा है तो आप इस बैच के अंदर एंडरोल कर सकते हैं बच्चों जो जो पूरा का पूरा समझने का सब्जेक्ट है जिस बच्चे को जोगर्फी मुस्किल लगती हो तो एक बार यहां पर जरूर आप विजिट करें और डेमो के रूप में आपको जोगर्फी को समझाया गया है बच्चों जोगर्फी आप लोगों के समझ में आ चुकी है सिरफ आप नोट्स के माध्यम से त्यारी करना चाहते हैं तो यहां पर मैंने बिल्कुल एक नोमिनल कोश्ट के अंदर कंप्लिट जोगर्फी हैं डिटन नोट्स भी प्रवाइड आप लोगों को करवा दिये हैं हर्याना जिक के कंप्लिट छोड़ी ई-book फॉर्म में बच्चो मैंने इस एप के उपर आप लोगों के लिए प्रवाइड करवा दी है ठीक है एक नोमिनल चार्ज इस बुक का मैंने लिया है Lights Bay Запोचे जो कंप्लिट छोड़ी इ-book होगी यह म बड़ा सब्जेक्ट है वो आपको कभी भी दोखा नहीं देगा यानि कि आप बहुत अच्छा स्कोर अर्याना जिक्के के अंदर करेंगे साड़े पांसो पेजीज के अंदर पूरा कम्प्लीट पेपरों के अंदर यदि कोश्चन देखोगे तो मिरे बच्चो इनी नोट से आपको सेम टू सेम डिक्टो लेंग्विज के अंदर कोश्चन भी देखने को मिलेंगे ठीक है तो आज के लिए इतना सा ही बाकी मिलेंगे हम जिक्के बाई संदीब सिवाच यूटूब चैनल प जालाग।